कच्रे से पेट्रॉल दिख ले तो करोड़ पती बच जाएगे क्या रे कच्रा दिंकालने जा रहा है अरे भाई कच्रा तो क्या पैसे के लिए कुछ भी कर सकता हूं मैं अपना कंडिशन बता दिया ना बाई बता दिया यहले चश्मा पहन आपके सामने कैसे पहने असल को तीन महीने में दे देना चाहिए जी भाई बंद्र दिन पर ब्याद करेक्ट टाइम पर टाइम वेस्ट मत कर जाके साइन कर तोड़ दिया क्या इन लोगों ने परिशान करकर रखा है कितना बल्ट तोड़ेगा रहे तू क्या देख रहा है नीचे गिरेगा तो तूटेगा मैं क्या करूं इतना डर है तो बहुत हो गया अगर आपको हिंदी नहीं आती ना तो यह आदमी आपको लू बना देता हाँ क्या देख रहा है हाथ में समान उठा और काम शुरू का इडिया उसको जो पैसा दिया नहीं लोटा या इसने उसका घरी हड़ लिया ऐसे बल्ट तूटता रहा तो आपन रोट प्यारा जाएंगे नमस्ते भाई नमस्ते क्या हो अरे घर पे बहुत काम ता दिखाई ने दि पिता जी मर गया तो उन्होंने बहुत ज्यादा पी ली थी नशे में बीडी जलाने के लिए शौड सर्किट होते देख विजली के खंबे पर चड़ गये अच्छा बीडी जलाय कि नहीं हां अधिये खंबी पर जलाने के यह अपना काम देख पिता जी तो गय उपर मुझे नीचे जाना है सारा सवान ठीक से इस्तिमाल कर रहे जंग नहीं लगनी चाहिए तो मश्विन के घर आ जाना है अरे लास्ट मांद ही मैंने वो ट्रेनिंग ली थी यार बहुत बहुर है इसको देख पूछो तो सेल्समेन बोलता है जब देखो फोन पर लगा रहता है नमस् आँ अख आँ मां मैं चलता हूं मां अरे चाचा की दुकान से आधा किलो टमाटा ला कर देना नहीं मुझे बबाट प्यारा बेटा है ना ला कर देना भाई क्या है आश्वाम को ग्राउंड में सेमी फैनल मैच है अब आरे हो ना अब अब ये पहले गाजर उप्या दिया अब आप चिंता मत करो मैं उनसे पूछ कर बताता हूं ठीक है बताना अब भाईया जल्दी दोना आज है टालू चलती है वह तो ठीक है लेकिन है चोड़ा लिया रुक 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 तुका भागा तुम लोग अरे बाच नहीं सकते हो तुम लोग को बाच्छा वाई छोड़ेगा नहीं क्या रे उसका चेरा दिखने रा काज लागे वह अरे विक्त्री श्वाटर तो रेते कि लिए चान में आराओ दॉल का कि अधो रच यह चोंश्वाटर गार रुक रुच रुक रुच्ट रुच आ हैं कि अधिकर रिखने में कि अनुक्तां कश्वाट हो अन्दर है सर सिंप एंट हां सर ए सबसे पहले किस ने देखा था एई दूद्वाले इतरा साम मुझे कुछ नहीं पता मैं बाल बच्चे वाला आज मुझे छोड़ लो प्लीज इतने बजे देखा साम साड़े पात बजे सुमा उनकर दूद्ध बेचता हूं अज थोड़ा लेट हो गया साड़े छे बच गये थे हमेशे दूद्ध का बरतन बाहर होता है आज नहीं था इसलिए में अंदर गया तो देखा वह बढ़ी होई थी रोना बंकर यह बताओ अंदर कितने लोग रहत हां सर पता है आप साइड में रो साइड में रही है सर रिश्वत के पैसों से बहुत बड़ी जमीन खरी दिया है देख दू क्या हां सर मैं अलड़ी धर ही हूं सर ओके सर एक कॉंस्टेबल डिसी सर आने वाले हैं सारे क्राउड को हटा हुए यहां से कि मुझे ऩाल क्भाइभ क्याएं सब्सक्राइऑ है इस राइफ ठीम को हुए आ यहां से लोग तुम्यास रिज्व आप तो ऊकिला कि मुझेड ग्ह ZaragGy मुझे लगता है यह फून किसी साइको के लिए ने किया है सर परशुपती यह सर इन्वेस्टिगेशन में हेल्प करते रहो एक्यूस्ड कौन है यह मैं डिसाइड करूंगा ओके सर बाहर जो चैनल नाइन वाले हैं उन्हें अंदर भेजो मैडम आपके चैनल को अंदर आपके एक बाइट लेते हैं फिर चलते हैं वेला स्वामी इधर हो उस लड़की ने ड्यस्पी के साथ पढ़ाई किये हैं हमें नहीं पता सर वह जो चापेंगे वह न्यूज है और हम लोग लूज हैं अब यह बाते हमसे आप क्यों पूछ रहे हैं आप मेरा नाम कैसे जानते हैं नेम प्लेट पर लिखा हुआ है वी स्वामी तुम्हारे पिता जी का नाम वेलू स्वामी है क्या जहां तक हमारा सोचना है यह पारिवारी जखड़ों की वज़े से खून हुआ है अभी इस केस का एफाई यार दर्ज करके हम एक आदमी उप रॉंग नंबर क्या रॉंग नंबर है मैंने तो सरी नंबर डाइल किया है सॉरी सर यह आयूश हॉस्पिटल है कुछ भी हो हॉस्पिटल तो है ना मैं ऐसा ही पशुपती बोल रहा हूं इमिडियेटल एम्बूलेंस चाहिए सॉरी सर आप जैसा समझ रहे हैं वैसा नहीं है यहां पर एम्बूलेंस नहीं है सर हॉस्पिटल है और एम्बूलेंस नहीं है यहां एक आदमी तडप रहा है इमिडियेटली एम्बूलेंस बेजो कुईक पशुपती वह जखमी आदमी ऊपर निकल गया अब उससे कोई फादा नहीं एम्बूलेंस को छोड़कर समेट्री क्या रिया क्या हो गया अरे यार जो भी वन सीरो एडाय कर रहा है उसका कॉल यहीं पर आ रहा है अभी पुलिस का फोन था आंबूलेंस के लिए बोल रहे थे अगर ऐसा है तो इम्डि को कॉल करके बताना मैं किसी के लिए अपने आपको नहीं बदलने वाला देखो मैं ऐस सॉरी सर वो मैं काम में थोड़ी सी बिजी हो गई थी सर क्या बिजी हो गई थी हां तुमारा वर्क ही यही है थार्थस न्यक में मुझे मैसेज आना चाहिए ओके और यूर टाइम स्टार्ट्स नाव साव पुलिस का हलो का हलो चाहे जिसे दूर से दुनिया वो मेरे करीब है जाओ खाना खाओ जाओ लेक फस्रेडी है मैम मैं दीपक बोल रहा हूँ आप कैसी है कितनी बार बोलू मैं यह हिंदी चैनल रिचार्ज मत किया करो है कर दुबारा इस घर में किसी ने यह सब देखा तुम लोग कभी टीवी नहीं देख पाऊगे इतने सालों से मुंबई में हूँ लेकिन किसी अपने ने मेरी मदद नहीं की अगर आज मैं इतना बड़ा आदमी बना हूँ तो ऐसे नहीं बन गया हूँ बहुत तकलीफ उठाई है बहुत मेहनत भी किये मैंने अगर लोगों को मेरी तरह बनना है तो उन्हें भी मेरी तरह मेहनत करनी पड़ेगी और ये इतना आसान नहीं है तुम्हारे पिता जी का समय अच्छा था कि मर गे बिचारे वरना उनको अपने हाथों से मार देता मैं उन्हें पता था कि मैं टीवी बगरे पसंद नहीं करता लेकिन नाटक करके मेरे गले बांदिया तुम्हें तुम्हें एक्ट्रेस हो ये बात मुझे पहले पता नहीं थी अगर मुझे फिल्में देखने का शौक होता तो मुझे पता चल जाता कि तुम्हेरा बाप कितना बड़ा फ्रॉड था थैंक्स टू एर फादर दे ग्रेट मॉडल कोर्डिनेटर आज उसकी वज़े से मैं तुम्हें जेल रहा हूँ वो मैसेज किसके आज़रा देखना यह क्या है यह क्या है यह क्या चल रहा है कौन है यह शो मी लट मी सी शो मी शो मी कुछ नहीं है यह हॉस्पिरल स्टाफ और कुछ नहीं जस्ट इन्फैक्ट्शेश्च बट वाट सारी लड़किया मुझे पसंद करती है इसमें मैं क्या कर सकता हूं यह बुड़ी जी साहब इतनी उमर हो गई हो तुम्हारी अभी तक डोसा बनाने नहीं आया तुम्हें जेस्ट वह जीड़ी है और कंभ जैक्ट्ber व। James, listen, there is a limit for everything. क्या समझते हो कि तुम से कोई सवाल नहीं करेगा? I will ruin your life. I have people to do it for me. Sorry, यार, थोड़ा लेट हो गई. सुबाज एक जगा मर्डर हुआ था. वहाँ गई थी. दो लोगों का बड़ी बेहरैमी से किसी ने खून किया था. ये क्या है? सुबाज सुबाज शुड़ू हो गया, क्या? ऐसा कुछ नहीं है. हे? शीबाज, जोन्ट बड़ी यार. एवरिटिंग विल बी और राइट. वह विक्ट्री ना इधर से गुजरेगा. जैसे आये मुझे बताना पिष्टले, तीन महीने से किराय नहीं दिया है. मुझे देखकर वो छुप जाता है. तो मैं अंदर छिप जाओंगा. और आप विसल मार देना, मैं बाहरा जाओंगा. विसल मारना आता तो है न? आता है. अरे यह हुई ना बात. रुक, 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 रुक कि माँ पर शक करते हो क्या थो नहीं क्या लगता है माँ पर यह अपर शक कर रहा हूं तुने उसे बचाने के लिए इसा नाटक किया तु अगर एसे करते रहें तो मैं क्या करूंगा देखा रहे जा रहे माँ टामाटर उधार रख दिया लेले जरा सुन तुने बाद्शाबाई से पंदराजार उधार लिये हैं क्या नहीं ऐसा तो कुछ नहीं तो मुस्से चुट बोल रहा है तेरे पिताजी ने लोगों से जो कर्जा लिया है उसे चुकाने के लिए मैं आप तक चार घरों के बर माँ जा रहे हूं अरे रोग पेटा कुछ खा के जा सुनना नहीं माँ कॉलेज की कैंटीन में खा लूंगी मैं तुम लोग के लिए सुबह सुबह नास्ता बनाखे रखती हूं कि हम सब साथ में खाएंगे अगर नहीं खाना था तो पहले बताती ये लड़की भी न तुम् आपने हां मैंने कुछ नहीं का यह कह रहा हूं कि मेरा खून मेरे जैसे होगा जाओ नाष्टा करो भंगार सच्ची बात कहने का तो जमाना ही नहीं रह गया है जिसको को घुसा ही हो जाता है कैसा लग रहा है अच्छा तो है तो है किसका आटो है क्या कए हमारे अटो है यह अटो हमारी जिंदगी बदलाव लायागा फ्राइब पैसे कमाने की बात छोडो व्यक्राश का क्या हो अरे छोड़ो के बला कं का इप स्कुश चड़ो गल तो मिलती थी महीने में 10,000 यह कोई पगार होती है क्या यह आटो चला कर कितना पैसा कमाता हूं यह देखना तुम पहले सिक्योरिटी में काम किया फिर केबल में काम करने लगे और अब आटो चलाने लगे इतनी पढ़ाई की है तो कोई जॉब क्यों नहीं तलाश कर लेते कहां हो तुम मैं चर्च के बाहर हूं और किटसन अंदर पर ही कर रहा है चर्च में लेकिन बगल से तो कुछ औरी आवाज आ रही है काने वा जूट मत बढ़ो कहां हो तुम आइम अट दे चर्च डामिट हां धामिट शीबा मैं तुम्हें इंसे इंट्रडूस करवाना चांद हूँ हाई आम जैम्स शीबा मेडिकल टूरिज्म कर रहा है हालो अभी दस मिनिट के बाद सर का फोन आएगा तो कहना मैं अभी आई हूँ अगर मुझसे बात करनी है कहेंगे तो कहना मैं नहीं अगर दुबारा दस मिनिट के बाद फोन करेंगे तो कहना मैं सो रही हूँ ठीक है मालकीन हालगत सो अगर तुमने क्या प्रे किया एक विक्तरी नामका बैट्समैं सुपर बैट्समैं है वो बिमार होना चाहिए ऐसा प्रे किया तुम्हारी टीम जीच जाए ये प्रे करना चाहिए था अपनी खुशी के लिए दूसरों की खुशी बिगाड़ने के लिए प्रे करना गलत बात है तुम हार्ट वर्क करो जित तुम्हारी होगी हलो, कैसा लग रहा है मेरा लुक सत्या, वो जो मर्डर हुआ है मुझे नहीं लगता फैमिली इशूस की वज़े से हुआ लगता है जरूर उस साइको किलर नहीं ये खून किया होगा देखो मालनी, इस खून वाले केस को लेकर होम मिनिस्टर काफी फजियत कर रहे है अगर हमने कहा कि ये साइको किलर का काम है, तो कहानी खत्म इसलिए तुमने ये बता दिया कि ये फैमिली इशू था, कुछ और भी तो बता सकते थे ना जिसकी डेथ हुए उसका बेटा फॉरें में रहता है उसको इनफार्म करने के लिए हमने उसका नमबर ढूड़ा और उसे फोन करके इनफार्म करने की कोशिश भी की लेकिन फोन कट कर दिया उसने, दुबारा फोन किया, तो फोन सुच ओफ तो सोच लो, इनके लिए कितना प्यार उसके मन में होगा इसलिए मैंने पारिवारी जगड़े का नाम दे दिया, ताकि वो न्यूज सुन कर भागा चला है इतना ही रहे, उस घर में रहने वाले तीन सदस्य है, लेकिन वहाँ बॉड़ी मिली सिर्फ दो लोगों की, जल्द ही जॉइन हुआ सिक्यूर्टी मिसिंग, मुझे सिक्यूर्टी वाले के हूँ पर डाउट है, इनकेस अगर मेरा डाउट सही है, तो सिक्यूर्टी वाला ज है, विक्टरी की मा, रुको, तुम अपने आपको समझती क्या हो, आप खुद तो घर पे रहती नहीं हो, और आपका बेटा मुझे देखकर भाग जाता है, नहीं, मुट्टू का क्या है कि, क्या यह मुट्टू, क्या वो मुट्टू, काम करके पैसा कमाती हो ना, तो किराय देने का मन नहीं करता क्या, नहीं, वो मेरे पास अभी 1200 रुपे है, लेकिन वो भी मैने अगले महने की पगार एडवांस में ली है, आजकल मुझे पगार बराबर नहीं मिलता, तो इसमें, मुझे तुमारी परिशानी की कहानी नहीं सुननी है, मेरी भी बहुत परिशानी ह जल से जल बाग की के पैसों का इंतिजाम करो, सब कुछ तुमने चिन लिया है, तो क्या करेगी, कुछ तु वापस करो से, अपना मुझ बद रखना, एक काम कर, तु घर के बाहर धरम चला का बोड़ लागा दे, कैसा नहीं मेरा कैसी मा में लिया, करम भूड गए मेरे, मिन कल मिलते हैं, निकल लू न, मा, खाना क्या बनाया है, क्या रे, तेरी मा काम पर जाकर इतनी तकलीफ उठाती है, तुझे इसका जराभी है इसास नहीं, तुसे सिफ दो साल चोटा है वो बेलू, काम करके पैसा कमा के अपनी बेहन की शादी करवाई, और दस तोले का सोना भ है न, पर वो भी नहीं, छोटे बच्चों की तरह क्रिकेट खिलने चला जाता है, तुझे जिम्मेदारी कब समझेगा, क्या मा, मैं आटो ठीक से चला रहा हो न, क्यों हर वक्त भाशन देती रहती हो, सब बदलेगा, थोड़ा शांतर हो, वो शांता बाई का बेटा बीच मेरो कर मुझसे किराया मांग रहा है, मेरे हाथ में जो बारा सव रुपे थे, वो भी उसने चीने, अब बस में चाने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है, तो क्या होगी अमा, थोड़ा शांत रहो न, पैसा आजाएगा, आएगा, तेरे पिताची छट फाड कर देंगे, हाँ मेरे पिताची छट फाड कर पैसे भेजेंगे, और तुम वो सारे समिट लेना, टीवी है लेकिन चलेगी नहीं, खाट है लेकिन सो नहीं सकते, इजी चेर है लेकिन बैट नहीं सकते, तू जाहे तो ये सब ठीक कर सकता है, लेकिन करेगा नहीं, तुझे बोलकर क्या और मैं क्या करूँ, चल, अभी अभी जो नियूज मिली है, उसके मुताबिक जो खूल हुआ है, वो साइको किलर नहीं किया है, वो साइको एक दिन तुमारा गला भी दबाने आएगा, मेरी मां के हाथों से पैसे छीने ना, अभी बताता हूँ, लेखने ने किया हूँ, दिखा रही है, तुहें यह सब चाहिए, मुझे तीवी सीरियल देखने से रोक रहा था, सीरियल देखने के बचाए, आड दिखा के दिमाग खराब कर देते हैं यह लोग, तुम कहती थे ना पैसा नहीं है यह लो यह रख लो कितनी बार बताओ मैं इन्फोसिस ट्रेनिंग की मैनेजर हूँ बॉस आगर बात करती हूँ मैडम आओ पेटा अभी तक उस घर के लिए कोई किरायदार नहीं आया क्या अभी तक तो कोई नहीं आया मैडम लोग देख के चले जाते हैं पर इस घर का जो ब्रोकर है वह बहुत अच्छा इंसान है अब कैसी हो मा मैं थीक हूँ किस टन पढ़ाई कैसी चल रही है आज मैच है घर जल्दी जाना है मुझे हाँ चल्दी जाएंगे क्या भी ती जब भी तुम्हें देखती हूँ तुम्हारे चेरे पे गुस्सा रहता है क्या बात हो गई है वो एक दिन भी हम लोगों को यहां रहने नहीं देंगे और घर पर भी शांती नहीं है रोज रोज परिशानी जिलनी पढ़ती है इन सब की वज़ा तुम्हारा पत एक बात साफ कहती हु मा, जैसा पिता मुझे मिला है, वैसा पिता किसी को भी न मिले, तुम्हारा ये कैमरा लेकर घुमना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, तुम जैसे लड़के उपे कैमरे के पीछे नहीं, बलकि हमेशा कैमरे के आगे की तरफ होना चाहिए, ताकि तुम्ह कितनी बार बुलाना पड़ेगा तुम्हें, हजार बात तुमों से कहा है, काम के एवक्त फोन पर बात मत किया करो, मेरे सामने मा तुझे दस बार पुकार रही है, तो मेरे पीट पीछे तुम क्या करती होगी? शीबा जाने दे मट डाठ नित्या जरो बैग लाकर देना तुम्हीं से सर पर चढ़ाती हो जाने दो नित्या शीबा को कवर दे दो कैमरे को ठीक करने के लिए कही जगों पे दिया लेकिन इसके स्पेर्स पार्ट्स नहीं मिल रहे थे थैंक यू मा मैं आई को हाथ मर्त लगाना यह दूंगगा माये दूंगा ने दूंगा ने दूंगा मायम ने दूंगा ने दूंगा अब देख्स दूआ करता हूं छोड़ों ने चले डेART डगा ने मारने का अरे क्या है ये फुटबॉल खिलने वाली जर्सी है ये और तु ये लेकर चला आया अरे ये खरीद कर थोड़ी ना लाया होगा फुटबॉल टीम प्लेयर से भीक मांग कर लाया होगा तुमने मुझे हजार रुपया दिया उससे टी-शर्ट करिल दूगा क्या ये जो हजार हम लोगा ये क्या हुआ था ये मुझे ताना मार रहा है इसको और पैसे दे दे हम लोग निकलते हैं चल निकाल कैसी बते कर रहा है तो ने आफ्वर में 110 बनाए है अपटिना पकंवेल हाई प्रेक्स चाहू और थोड़ा कलर्फुल भी नॉर्मल गोरा हो तो भी चलेगा है तुशादी करके क्या कर लेगी हां एक के साथ ही पूरी जिंदगी गुजारेगी क्या मुझे तो यह शादीवादी बिल्कुल भी पसंद नहीं है मुझे पूरा भरोसा है एक तिन तुम शादी सरूर क है फोटाग्रफर एक हमारी भी फोटो कीचलो अश्यों लोग शिबा तुमारे लिए अक्टिंग का बहुत अच्छा मौका है एक्शन हमारी शादी नहीं हो सकती बीरू कमिंग फॉरवर्ड तो मैं वह करूँगा जो मजनू ने लैला के लिए किया था इमोशन रोमियो ने है हमें पूरी उम्मीद है कि बहुत अच्छा थे देंगे और अपने टीम को सहारा देंगे शाब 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 और इस तरह से एक और सिक्स मारा उसने मैं दीपक बात कर रहा हूं इस तरफ दिखी मैं इस तरफ स्टेट फॉर्वर्ड आप से मुझे कुछ बात करनी थी मैं तुम से बात क्यों करूंगी मुझे बात नहीं करनी है पोन रखो इस तरीके से विक्री खेल रहा है लगता है कि टीम की जीत नुचित है और एक बार फेंगे शाब और रहें आखरी बाल और इसमें उने इन जिक्स परारा और विक्री जीत गई एक बहतरी जीत ने रख दिना दिया है पटिना पाकं के टीम हार चुकी है हταंवा किया मां ऐसे क्या देख रही हो हो सुन रही हो ना हमारे टीम जीत रही है जैससे वर्ल कप जीत कका हौ जो जीत करा राया है इसे घर में क्या चावल बनेंगे पिताजी को सब पता चल गया चुब बैट और तुम लोग किया लेकर चाहओ तुम मजाग कर रही हो क्या ये सब इतना आसान है क्या मैं पहले ही इतनी परेशानी से गुजर रहा हूं और उसका खुत के खाने के वहां दे और उपर से तुमें मैं अपने साथ मेरे घर ले आऊंग मैं सोच कर तुमें बतादा हूं तब तक हिम्मत से काम लो कि तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो तो तुम्हें पहले ही बता दिया था ना कि मेरे घर वालों को शायद मुझे पर करेंगे अभी चल यहां से आजा मा यह ले मा यह भी ले यह क्या तुम पहले यहां से चलो चलो बेटी अरे कह रही हुआ चलो तुम जाओ मैं सब समाल लोंगी अरे मैंने कहा ना तुम जाओ मैं उनको समाल लोंगी मेरी बेटी के खुशी सब कुछ है मेरे लिए इसे लेके जाओ अच्छे से रखना है इसे जाओ गौण बोर्निंग सर ते पहने कर आया है आज बढड़े है क्यारे ये कलर ड्रेस पहन करया है आज बड़े है क्या मफटी है सर आपने तुरंट आने के लिए कहा था इसलिए ऐसे चला है तो किसी के मैयत में आया है क्या और उस मर्डर केस का क्या हुआ सर उस केस में अभी तक कोई क्लू नहीं मिल पाया तो फिर सर वो खुनी कोई भी एविडेंस छोड़े विना एक के बाद एक खुन पफेक्टली कर रहा है यहां तुम उसकी तारीफ करने आये हो क्या तो फिर इस डिपार्टमेंट में काम ही क्यों कर रहे हो तुम कब पकड़ोगो उसे ये बताओ सर मैं ढूंड रहा हूं उसे बहुत जल्द पकड़ोंगा तब तक मुझे डिस्टर्ब मत कीजिए मुझे बहुत सारा काम है जब मैं उसे पकड़ोंगा उसके साथ हाजिर हो जाऊंगा कौन है रही ये ऐसे आया है और बिना इज़त दिये चला गया तो फिर मैं मंत्री बनके क्यों बैठा हुआ हूँ और यए ऐसे खाली हाथ क्यों चली हा रही हो दूध का गिलास का है अच्छा तुम्हारा ओटो का है और यो ने बेच कर लोगों को खाना खिलाया ना लोगों ने कहा था कि तुम उनको खाना कंपराओ यह शादी करो यह भी सब ना यह पार तो फिर कल घर चलाने के लिए र सब की चिंता मत करो मैं कि तुमने तो 10 ऑब तो 10 करोकог रुपर जमा कर सबक्रक्रे कर कर रखे किया तुमने करोड़ों रुपर जमा कर रखे it यह सोच कर मैं तुम्हारे पास नहीं आई हूँ विक्ट्री अपने माबाप को छोड़कर तुम्हारे साथ अपनी जिन्देगी बिताने आई हूँ अरे यार मैं तो मजाग कर रहा था क्यों तुम इस बात को सिरियस ली ले रही हो ठीक है चलो टाइम हो गया बाकी बाते कल यार जिसके पास काम दंदा नहीं उसकी फॉर्स नाइट भी नहीं पहले जाकर काम दंदा करो पैसे कामा उसके बाद फॉर्स नाइट के बारे में सोचना ठीक है ना हूँ पांच लाग रुपे हो जाए ना तो सारा प्रॉब्लम सॉल्ट भाई और समुदरन का करज़ा इरिया में एक मोबाल शॉप डालका बैट जाएंगे कितना पांच लाख रुपया पांच लाख इस एरिया में हम चोरी भी करेंगे ना तो भी नहीं मिलने वाले देख लो कोई देगा क्या अरे तो कहीं बहुत कर सकता है फिर इन लोगों सुधार लेने की बात क्यों कर रह तुम्हें भी अगर पैसा कमाना है तुसका असिस्टेंट क्यों नहीं बन जाते एक बार काम सीख लो फिर अपना अलग दंदा शुरू कर देना तू क्या बात कर रहा है एक तो मैं पहले उससे 15,000 रुपया कर्स ले चुका हूं और अभी कौन सा मूह लेकर उसके पास करेंगे अगर पैसा मिलता है ना तो उसके लिए हम कुछ भी करेंगे लेकिन उससे पले बाच्छा भाई से मिलना पड़ेगा इस काम के लिए तू हल्प कर नहीं आ रहे है आओ प्रिया आओ आओ अप बेढ़ो हालो अपने वेडरूम के बाहर के टेबल पर एक जोसेफ नम का विजिटिंग कार्ट होगा जब वो नंबर देख कर बता हो तो पड़ो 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 जेम्स जेम्स मैं तुम्हें पसंद नहीं हूँ ऐसा मत कहो मुझसे नाराज होकर मुझे अवाइड मत करो प्लीज मैं यह बदाश नहीं कर पाऊंगी आ लव यू जेम्स कि आपको जोनम्हें मुंसे की परे चाहिए अठीक अधीक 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 है अंधा तुम एसा मत करना जा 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 वरी नहीं है नो प्रॉब्लम प्रॉब्लम बए बए कि विक्ट्री ज़र विस्सल बाजाना तु बढ़े लिग्ता कर मुझे फाषाक तेरी तो को टो है है विक्ट्रीर है विक्त्री रूख रुख है रूख अरे रूख कि ए दैख यह डिख यह आ यह सपिरां पकडूबा दें तो पुलीस हम लोगं को दो लॉक में से आदा तेरा और आदा मेरा 50-50 कर लेंगे पागल हो जैसी बात मंग करो चलो पैसों के लिए लोग बात पता नहीं क्या क्या करते हैं और ये तो एक खून ही है इसको पकड़वाने पर 2 लाग मिलेगा फिर तू इस काम के लिए इंकार क्यों कर रहा है तू भी पागल है अरे मै अरिक बात्शा आटो चला कर बहुत पैसे कमा लिए तूने फोन कर रहा हूं तो फोन नी उठा रहा है आज कल बहुत बिजी है नहीं भाई वो पैसा क्या बोला चांता ने कितने पैसे ले चुका है बोल 80,000 रुपे भी आज के साथ कितना होगा पता है मुझे एक लग 20,000 एक लाग 80,000 हो चुका है कपने कबोल एक इन महिने में तेरा पैसर तेरे पास आजाएगा एक तीन दिन अगर पैसर नहीं मिले तो सोच लेना अब ही चलते हैं चलो रहे अरे कौन है यह लोग तुझे गाली देके चले उतनी डिवांड है जी मुझे जो करना का मैंने कह दि क्या बच्छा भाई गाउं से इतना दूर ऐसा घर बनाऊंगे तो भाड़ोत्री के लिए कोन आएगा यह क्या बखवास कर रहा है चंगल पट्टा में घर बनाकर बेचने कैसे माना है कस्ट्मार के साथ कैसे डील करता हूं तो उस बात पर ध्यान रखना जैसे कस्ट्मार अंदर आए तो पहले दर्वाजे से लेकर आखरी दर्वाजा सब खोलतो सारी खिड़किया खोलतो फटा फटा फट पूरी हवा अंदर आएगी इस एरिया में इस फैसिलिटी के रूम्स इतने कम किराय पे नहीं मिलेंगे ऐसा बोलना है बड़ा चड़ा के बोलो थोड़ा अरे वह इस घर की नोकरानी है मैंने इसको इस तरह कबड खोल के चोरी करते हैं कई बार देखा है उस घर में कोई नहीं क्या बाक्षा बैए एक बुड़ी रहती है बहुत करोड़ पती और उसकी दिखवाल करने के लिए नोकरानी है अगर रात में उस कबड को खोला जाए और उसके अंदर देखा जाए तो हां कम से कम 20 लाख रुपए मिलेंगी दूसरे का पैसा हामी क्यों चाहिए भाई या ला हरे मैं तो सिर्फ मजाग कर रहा था यार पाटी का फोन है सैर आई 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 सैर यह है यहां का सबसे बड़ा हॉल यह अटैच बात्रूम उदर बैटरूम उसके आगे पूजा करूं उसके बगल में कॉमन बात्रूम विक्ट्री आप लोग आई ना यह है ओम सी ग्राउंड की तरह बहुत बड़ा किचन और यह स्विच आ यह पाई पानी नहीं आ रहा यह फैन लगता है इसमें पानी नहीं आ रहा है सर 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 ब्यास पर लिए पैसे की वज़े से नौजवान ने खुदकुशी कर ले ठीक है कल शाम को में महां पर आ जाओंगा ओके और ब्यास देने के लिए पैसे नहीं तो फिर ब्यास लेती क्यों है ब्यास के पैसे वसूल दें कितनी मेहनत लगती है पता है आज उसकी अच्छी क् सबसे मली के अकाउंट में साथ हजार डाला था और एक हफ़ते के बाद अपोइंटमेंट लेकर रखा बीच में किसी कमीनी ने मुझे पता भी नी चला और मेरे फोन से नंबर लेकर साइकल गैप के अंदर ले जाकर आटो पार्क कर दिया सब लग फोन नीचे रखो मली ने जो नमर दिया उस पर फोन करो तेरा फोन है क्या तेरा है तेरा है तेरा है नाई माई तेरा है कि आज के बाद बन्ली के बारे आज के बारे मेरे फिलाब खड़ा हो रहा है तो ने मुझे आख भाया अब तेक में क्या करता हो ए थेरी तो भाझति, जब मैना मेदुन्नान ने, गरी लिफास लग। नें कर Orbea! ये Hayy जड़े का सब्याग। अहुं तो में और... तेरी तो... अबे जोस दिखाना था तब तो दिखाया नहीं अज क्या करेगा दिखा के जांदर अज जांदर लग्या तरह को जोडूँगा नहीं तो तजे वे जोडूँगा नहीं सर कौन थी वो फोन पर कौन थी कौन तो पहर में जब आपने नंबर लेने के लिए फोन क्या था तब आपसे कौन लड़की बात कर रही थी क्यों जानना चाहती हो तुम वो मेरा परसनल है उसमें टांग मतड़ाओ एक गैर लड़की आफसे आई लव यू कहेगी और मैं चुपचाप बैठोंगी मैं तुम्हारी बीवी हूं बीवी हूं देखो मैं कहां जा रहा हूं मैं क्या कर रहा हूं यह सब तुम्हें अपडेट नहीं कर सकता मैं समझ गे ना क्यों मुझे हक नहीं है मैं कुछ बे नहीं पुछू कुछ बे मत पुछो यू नॉट माइव वाइफ यू अजस्ट पब्लिक फेस और हां साथ सालों से तुम्हें जेल रहा हूं अब और नहीं जेलना चाहता समझ गे और नहीं जेलना चाहता मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूं सिर्फ नाम की बीवी नाम की वाइफ मैं सिर्फ तुम्हारी नाम की बीवी हूं शायद इसने तुमने कभी मेरी इजब की नहीं लेकिन भी एक इंसान हो मुझे भी लगता है के अपनी मां के देख भाल अच्छे तось तरीके से करूँ लेकिन इसके लिए भी मुझे तुम्हारी परमिशन लेनी पड़ती है मैं अपने मनसे हास नहीं सकती किसी से बात नहीं कर सकती पता नहीं मैंने क्या पाप किये शादी के बाद सिर्फ दो साल दो साल मैंने तुम्हारे साथ चैन की जिन्दगी जी है पिछले आठ साल में एक बार एक बार में तुमने तुमने मुझसे प्यार से बात की है या मुझे बाहर ले जाकर मेरी मन पसंद चीज दी है चप करो क्य मैं तो यह सब परताश नहीं कर सकती तेरी चागा कर मैं होती न तो चलहट बोलकर छोड़ देती तू एक बार हाथ बोलकर देख तेरे हस्बन के खिलाफ मैगजीन का कवर पेज बनवाऊंगी मैं और लिखोंगी कि दहेज के लिए यह अपनी वाइफ को टॉचर करता रहता है एसे जीने से तो अच्छा है कि तू उससे डिवोस ले ले चोड़ देना उसे मैं अकेली होती तो बात अलग थी लेकिन डिवोस लेकर मैं किटसन को लेकर कहां चाहूँगी तू क्या अनाथ है तेरे माबाप नहीं है उससे डिवोस दे और बच्चे को लेकर अपनी मा के प जाओंगा ना नहीं यह मेरे फ्रेंड का घर है मेरे पास एक प्रोड़क्ट तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे जड़ा देखना कौन है हमेरे ह can अब हाय मैडम कौन आ वहां ? टे शॉप से आया हूं मैडम कुछ नहीं चाहिए बाब आप आप जाहिए बॉड़िको सुन्म करने के लिए एक पैल्ट भी है वेजटेबल कट करने के लिएक वेजटेबल कटर भी है कौफी बनाने कौफी में कर रोगा। और चपाती यह क्या है देखिए तो भी क्या है ओ से ही पॉट से लगा था मैंने इसे को दिया तुम्हारे पास कैसे है थैंक कूं आप फोट खिचती ती माइम अब अब फिल्मी बाते मत करो तेखिए फिल्मी बाते नहीं कर रहा हूं बातो ओलwart है आपको आपको फोन करूँगा चलता हूं अभी डॉक्टर कोमाक्षी सुंद्रम कोमाक्षी सुंद्रम हो गई योके लिखने के लिए अच्छा है क्यों प्रिया आ गई क्या बात है कुछ नहीं अंकल आपसे मिलने आई हूं क्यों मैं जब से पैदा हुई हो अंकल को नहीं देखा क्या मजाग मत कीजिए न अंकल ठीक है नहीं करूंगा पिता जी ने डाटा क्या नहीं अंकल बाभी ने कुछ बोला क्या ऐसा कुछ भी नहीं है तो फिर क्या है? वो आफिस में आफिस में क्या? आफिस से बह। परेशान हो गई हूं मैं क्यों काम बहुत ज्यादा है? नहीं, मेरा M.द.ी है न बहुत टॉच़र करता है जब देखो मुझे गालियां देता रहता है हर 10 मिनिट में मुझे फोन पर मेसेज भेजने को कहता है फोन करके I love you कहने को कहता है I love you कहने को कहता है हाँ अंकल अब तो अफिस जाने का मन ही नहीं करता क्या नाम है उसका James अफिस कहा है तुमारा निलांगरे ठीक है तुम जाओ जाओ डरो मत मैं आता हूं ठीक आंकल मैं होना डरने की जुरत नहीं है जेम्स की रास दिला लिखकर फार दूंगा उसको मैं करते है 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 फैलो मैं मैं डीपक काई डीपक हाँ बोलो उस दिन में आपके फ्रेंट के घर अधा आपको पुरा तो नहीं लगाना कोई बात नहीं आपके साथ कौफी शॉप में कौफी पीनी है अगर आपको चन्नली में प्रॉब्लम है तो महाबली पुरण में अच्छी कॉफी शॉपे वहाँ चले नहीं मैं नहीं आ सकती एक दिन आप जरूर आएंगी मुझे पता है कि अप आप वो सॉरी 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 कि यह जो गायब हो गए थे तुम ज़ल्दी से उट्टो लेंकर आओ अब के में आपके अब आपके अब बहुत अब आपके अब आपके अब आपके अब अब पेशन्ट के कौन है उनको पहले भी ऐसा कभी हुआ था क्या नहीं सर उनके हाट में दो ब्लॉक है घबराने की जरूत नहीं है एक छोटी सी सरजरी करनी पड़ेगी आप पेशन्ट का नाम बताईए और ताट हजार रुपए कैश काउंटर में जमा करवा दिए साथ हज तो भी चलेगा तब तक उनको अबजर्वेशन में रख देते हैं तुम चाहों तो साथ में रह सकते हैं इतने पैसे कहां से लाएंगे वो सब मैं देख लूंगा तुम मां का ख्याल रखो यह लो यह पैसे रखो मैं जाकर आता हूं हाँ बोल विक्ट्री अरे यार कहा हैं तो यहार ऑफिस से निकला हूं अभी घर जा रहा हूं अरे मां की तब यह ठीक नहीं है यहां सुगम होस्पिटल में अड्मिट किया है तो यहां आ सकता है किया यह तो क्या बोल रहा है तो फोन रख मैं दस मिट पहुंचता हूं हेलो मिस्टर विक्ट्री और यू जब भी मैं तरी को फोन करता हूं तो क्राइब हो जाता है ठीक है लड़के लोगों को बेजता हूं उनके आज से पैसे भिजुआ देना ओके भाई ज़रा मेरी बात सुना यहां मेरी मां की तबियत खराब है यहां सुगम होस्पिटल में उनको एडमिट किया है कल सुभा ऑपरेशन करना है ऐसा डॉक्टर ने का है इसलिए मुझे साथ हजार रुपियों की जरूरत है अगर आप साथ हजार मुझे देते हैं तो मैं आपका सारा पैसे एक साथ हजार रुपे देख मैं तेरे को एक आसान सा आइडिया देता हूं तू कहीं से साथ हजार रुपे का इंतिजाम कर और लाके मेरे को दे दे वरना तेरी मां का ऑपरेशन सुभा नहीं हो पाएगा समझा तेरा ऑपरेशन होगा याद रखना क्या हो गयरे ए चल मेरे साथ बताता हूं कि भाई मेरे पास सिर्फ दस अजार रुपे थे एटियम से निकाल कर लाया है यह रख ले पचास हजार दो हजार तो मेरे पास भी है दे दूं क्या तुझे पहले बोला चाहिए था ना मेरे पापा का फोन आ रहा है एक मिनट रुख हलो बाद में मिलता हूं मेरे पास बिरियानी खाने के पैसे निये इसलिए 10 रुपे के विसकुट खा रहा हूं तू भी ना यार वाई क्या बोलों पचास हजार हाँ ठीक है मैं चलता हूं जो भी होगा मुझे फोन करना है चलता हूं चलती है कर दो कि अ आ कि कि जन्नई के त्रिवल्लिक केन में 70 साल के बुड़े आदमी पर बूरी påья से वार किया गया उस बुड़े आदमी को सुगम होस्पिटल में एडमिट किया गया है लोगों का कहना है कि ये काम भी साइको किलर का ही लगता है चिन्ने में पिछले दो महिनों में बार ऐसे लोगों को मार कर घायल किया गया है किसने किया ये सब और खास बात ये है कि ये घटना सिर्फ बुज़र्गों के साथ ही हो रही है इसके पीछ परश्वपती सर चैनल नाइन वालों को अंदर बेज़ सिर्फ आप अंदर आए तुम सब दो जाओ चलो पीछे यह हमारे साथ बहुत अन्याय हो रहा है सिर्फ चैनल नाइन वाले को यह अंदर बुला जाता है हम लोग क्या देखने में रिपोर्टर नहीं लगते हैं क्या है क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है हां लेंगे अंदर दाड़ी वाड़ी सेव करो चेरे पर बढ़िया से मेक अप करो कमर तक बाल रखो चूड़ी पहन लो और जाकर बोलो मैं कमें सैर ऐसे नजाकत में बुलेगा ना तो अंदर ले लेंगे तुझे कोशिश करके देता है शायद उसे पेन की पावर का नहीं पता इस बार मैं आग नहीं लगाऊंगा जौला मुखी भड़का दूंगा अब पलिस से लेकर पॉलिटीशन तक और अवरत को देखकर पिखल जाते हैं तुम लें क्यों खड़े हो यहां पे जाओ यहां से नाइन नीउस देख पर जाएगा और माजी ससूर जी कैसे है इस वक्त तुम उनके बारे में क्यों याद दिला रहे हो बेटा छोड़ो उन्हें ने बहुत है टायड हो गया हूं मैं जाकर नहां लेता हूं उसके बाद जाकर सूसी का आटो लिकर आता है पिर मां को लेकर चलते हैं ठीक है बटा बालों को बाहर बेज़ दो ठीक है सर क्यों बैठी है अंदर आ जाईए मैं अंदर नहीं आऊंगी तो फिर इतनी दूर क्यों आई हो आप मैं तुम्हें थैंक्स बोलने आए थी अच्छा ठीक है तो अंदर आकर थैंक्स बोल सकती हो दीपक यह हमारी लास्ट मीटिंग होगी इसके बाद हम कभी नहीं मिलेंगे क्यों क्या हो गया मैं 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 एक जरूरी बात बोली थी समझ मैं नहीं आ रहा कैसे कहूं कॉफी शॉप के वाश्रूम के कांच के पीछे मैंने पेपर में कुछ लिक कर रखा है आप पढ़ लेजेगा कर रहा है? मैं वाश्रूम अगर इस चेहरे को लेकर बाहर गया तो लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे कहां जा रही हो है मैंने पूछा कहां जा रही हो है मालिने के घर जा रही हूं है हेई वाज़ सप्राइज बहुत दिनों से पहना नहीं था इसलिए ट्राइ किया अब तुम ऐसे ही रहो यह तुम पर अच्छा लग रहा है लॉंग ड्राइफर जाने का मन कर रहा है यॉवाट में तो कम विद यू नो नो इशुज मैं जा कर आती हूं हाई हाई ये लोग ये क्या है तुम बाइक पर बैठोगी इसलिए फेस पर बान देना माजी का इलाज कराने के लिए तुम इतने पैसे कहां से लाए थे हाई मैं तुमसे ही पूछ रही हूं तुम्हारी चैन गिरवी रखकर हॉस्पिटल का पैसा भर है तो क्या हुआ अच्छा है बस यही एक काम बागी था वह भी तुमने कर दिया मा के इलाज के लिए चैन लिए ना तुम ज्यादा चिंता मत करो अगले मैंने चुड़ा कर दे मैं नहीं जानती तुम कहां जाओगे कैसे लाओगे लेकिन मेरी चेन मुझे कल तक चाहिए और अगर नहीं लाए तो मैं कल सुबाही अपनी मां के घर वापस चली जाओंगी ए मित्रा सौरी यार मेरी बात तो सुनो छोड़ो पहले जाकर चेन चुड़ा उसके बाद मुझे ये प्यार दिखाना सासुमा आप गलत मत समझना मुझे मैं यह सब उसके अच्छे के लिए कर रही हूँ शायद मेरी बातों से उसे जिम्यदारी का हैसास हो जाए हाँ शायद तुम्हारी बातों से सुधर जाए मैंने जो मेडिसिन दी है 30 डेज तक कंटीनू खाते रो तुम्हारा इस्ट्रेस जरूर कम होगा सच मुछ कम होगा क्या हंडेड पसेंट इटिल वर्क आउट हम बाइद वे हाउस यूर वाइफ मैंने जो लकेर खीची है कभी पार नहीं पाक दे पाक दे विरू में यदर पाक दे फिल पस कल और मैं चन्नई में रुकूंगा उसके बाद मुझे मलेशिया जाना है तुम तो दस दिद रहने वाले थे ना वीज़ा एक हफते बाद मिलने वाला था लेकिन उजल्दी मिल किया तो जाना पड़ेगा वैसे क्या मैं आपके साथ एक बार डिनर कर सकता हूं बहुत मुश्किल है दिपक मैं रात को बाहर नहीं निकल सकती मैंने आज तक आपको फोर्स नहीं किया है अगर आप सोचें कि तो जरूर हो पाएगा कोशिश तो करनी पड़ेगी ना अगर कुछ कहना है तो मेरार के पीछे देखना है अगर कुछ कहना है तो मिजर के पीछे देखना है कॉल माइ लैंड लाइन शीवा जड़ा फॉन उठाना हेलो प्रिया हें दो हेलो कितनी बार का आए घर पर फोन मत किया करो तुम्हें जरा भी अकल नहीं है आप फैमिली बैंड रखो फोन हैंसम होने का यह नुकसान है मैंने आज तक आपको फोर्स नहीं किया है अगर आप सोचें कि तो जरूर हो पाएगा कोशिश तो करनी पड़ेगी न कर चुकानने के लिए में चार घर के बरतन माचती हूं अगर तु भी करजा लेता रहा तो मैं बरतन ही माचती रहूंगी चार दिन करके चार मेंने लगा दिया हमा कैसे तुछ पर यकिर लो मुझे कुछ नहीं लेकिन कल सुबहे तक मुझे मेरी चेन वापस टाहिए अरे भाई अगर पांच लाक रुपए मिल जाए ना कितना पांच लाक रुपए इस एरिया में हम चोरी भी करेंगे ना तो भी नहीं मिलने वाले अगर किसी रात को उसके घर का कबड खोले तो 20 लाक से कम नहीं मिलेगा 20 लाक तो कम से कम निकलेगा 20 लाक सोच लो 20 लाक 20 लाक 20 लाक 20 लाक हेई शीबा यह क्या अपना सारा सामान पैक कर रही हो ओ आज शाम को मुंबई जा रही हूं एक अर्जन मीटिंग है दो दिन में वापस आ जाओंगी अलमेक जी हम आज शाम को जा रही हो हां मालेनी इफ ये डोंट माइंड आज जात में तुम्हारा घर यूज कर लो क्यों वो मेरी पुराने फोटोज रियर्रेंज करने हैं तुम तो जानती ही हो शूर आल गिव ये माई फ्लाच की अरे ये दूद उबालने का प्रोग्राम कम आया है एक फैमिली आई है सुरिया नगर के घर की चाबीदों उनको कर दिए ले चाबीदों सम्हालना हां यह वो सब मैं सम्हाल लोंगा ठीक है बाई जल्दी से मोरत निकाल के दूद उबालने के रिजिम कर लो हुआ है कौन हो तुम नहीं वो सुना है इस घर के लिए सिक्यारिटी गाड़ चाहिए इसके लिए मैं देख रहा था क्या उस घर में अरे उस घर में कोई रहता ही नहीं तो सिक्यारिटी की क्या जरूरत इस बिल्दिंग में किसी घर के लिए बोला था अब काउन सा घर है यह तो मुझे नहीं बता किसी ने गलत बोला होगा चलो निकलो यहां से ठीक है ठीक है ओक्यों कि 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 करीब फाइव क्लॉक के आज रात को में मा के पास रुकने वाली हूं यह कौन सी नहीं आदर थे तुमारी नित्या की तब्या ठीक नहीं वो आज रात नहीं आएगी मा के पास कोई तो होना चाहिए कि वन सेक्ड़ा कुलॉक फाइव नहीं तो बेटा रहें तो बेटा रहें तो बेटा रहें तो बेटा रहें हाँ हाँ हम लोग पहुच गये फ्लाइट नहीं पे थी एक मिनट मालिनी तुमसे मिलने कोई आया है बेटा है शीबा अरे मैं मुंबई नहीं गई अंकल और आंटी अचानक ही यहां आ गए उपर का रूम फ्री कर दिया है तुम वहां काम कर सकती हो ठीक है न इस ओके कोई साइलें कि अश्ञ्ट बस्ता है हुआ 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 हालो हलो मैं कब से तुम्हारा फोर नौट रिचिबल आ रहा है एक चुरी मैं मैं यहां पड़ता वहां पर सिगनल नहीं मिल रहा था एनिवे टिनर कंफर्म है ना आपके फ्रेंड के घर पर ही हमें मिलना है ना वो मुंबई नहीं गई यहीं पर है टिनर वहां नहीं है मैंने दूसरा एंड्रेस लिख कर रखा है तुमने देखा नहीं ग्या वर में है तो आपके दोस्ति घर के अड्रेस लिखा था था nा ठीक है मैं दूसरे एड्रेस बताती हूँ, नोट कर लो एक मिनिट नमबर नाइंटीन, मलर तिरू सूर्या नगर तिरूवानी देस बज़े की बाद वहाँ जाना दर्वाजे की बेल मत दबाना, आकर मुझे कॉल करना, ठीक है? ओके हाँ, और एक बात, आते समय बाइक पर मत आना, वो बाइक की आवाज आएगी, ओके? ओके हलो, मैडम नित्या, कहां है तू? मा को देखने के लिए घर पर जाने हूँ नहीं, तू मत आना, आज मैं मैं मा के पास रुकूँगी ठीक है मैडम स्रीबा, तूम इस वक्ति आहां, बेटी हाँ, वो मेरे पुरानी फोटो है ना, उन्हें सब रियरेंज करना है, जेम्स को बताकर आई हूँ, तुम रेस्ट करना, हम् मैं उपर ही हूँ, कुछ चाहिए हो तो बुलाना, ठीक है हलो, हाई मैम, हाई, कैसी है अप, ठीक हूँ, मा सो रही है, एक्टम सूपर औरेजमेंट किया है आपने पीने के लिए थोड़ा पानी मिलेगा क्या ओ ठैंक्स मेरे साथ डिनर करने के लिए फिर से एक बार ठैंक्स कल से मैं तुम्हें देख नहीं पाऊंगी इसलिए रिस्क लेकर ही अरेंज किया है क्या मैं सुर्फ आपको शिबा बुला सकता हूँ शिबा आ लव यू सो मच क्या हुआ शिबा कुछ नहीं हम दोनों लाइफ लॉंग फ्रेंड रहेंगे ना पता नहीं फिर कब देख पाऊंगा तुम्हें जल्दी खाना खाऊ और निकलो शिबा शिबा क्या हो रहा उपर बेटी शिबा शिबा बेटी बैठी शिवा शिवा यह उपर क्या अगेजने की आवाज आ रही है बैठी ठीको न! आप इसे पहले से जनती है क्या वो बैग इसी का है क्या यह आपका है जरा देखिए इसे जानता हूं इसे कहीं तो देखा है मैंने यह बहुत खतरना गैंका आदमी है लेकिन यह आपके घर में क्या कर रहा है माँ मेडम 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 रेखिए आप डरिया मत मैं यह सब संभाल लूँगा तुम कौन हो और यहां क्यों आए जिसके लिए यह आए था मैं भी उसी के लिए था मेरी माँ आपकी माँ ऊपर आजाएगी आप जाकर उनको संभालो अरी जाओ मेडम आप तक उस प्रॉट पर भरोसा किया थोड़ी देर मुझ पर भरोसा कर लो अरी जाओ मेडम कुछ नहीं मा कुरसे गिर गए थी आप अबे तक सोई नहीं नहीं बेटा आप सोच अलिए हाँ अब चले मेडम कहां बताता हूं आप गाड़ी निका लिए सोचने के लिए वक्त नहीं है मैं जो बोलता हूं वैसा कीजे गाड़ी निका लिए और साथ में बैक भी ले लिजी अपन में ले ले लेड़ी वाड़ी चरुटा सकतू नहीं मेडम एक मिनिट गाड़ी रोकिए, गाड़ी रोकिए देखिए मेडम एक बात बता देता हूँ आपको, पुलिस से आपको डरने की ज़रूत नहीं है मैं सच का हूँ तो मैं आपके खर पर चोरी करने आया था, लेकिन आप डरिये मत, मैं आपको कुछ नहीं करूँगा, मैं कोई चोर नहीं हो, लेकिन हालात ऐसे हैं कि मुझे चोर बनना पड़ा, लेकिन भगवान की बड़ी कृपा थी जो मैं आपके घर पहुंच गया, अगर पुलीस, मैडम डरना मत, अगर पुलीस वाल आपसे पूछे न तो आप कहना कि मैं फिल्म देखने जा रही हूं, मैं स्रीट के नेजे चुप जाता हूं, हाँ इतनी राद में कहां जा रही हैं आप, फिल्म देखने जा रही हूं, ठीक है जाओ कि लखने जारियो सरे कौन सी फिल्म कौन से थियाटर में यह भी तो पूछो अगर कौन सी फिल्म पूछन sharply है तो बोलना और तो नाम पूछा तो भोला सट्यम सब्सक्तोर सांड गार जा रही हो फिल्म देखने सर कौन से फिल्म किस त्यटर में सत्य ठीक है जा जो कि वह द्रिश्यम फिल्म दखने जा रही है सर्दृष्यम में अजय देवगान खुद मटर करता है और लाश को छुपाकर पुलिस वालों को घुमाता है सर्थ हां लेकिन वो जब तो फिल्मों में होता है हमारे साथ थोड़ी होगा हाँ यह कौंसी जगा है रुकिए बाड़ी रुकिए मैड़म आप 10 मिनिट यहीं रुकिए अब मैं जाके आता हूं हम इपोग मैं आता हूह रुकिए हमैं इपश फालर सबस्टर का एढ़ आता है अाहाओ अाहाओ अाह करे अी? इन उए मैंव है आक टे लिकले आी吗 अर six अ मैडम सब कुछ ठीक ठाक कर दिया है यह लास्ट में कैसेट बचा है तो मैं आपके सामने यह तोड़ देता हूं अब आप टेंशन मत लीचिए बेफिकर होकर घर जाए मैं अपना बैग ले लेता हूं अब आप जा सकती हैं घर बाल दो मिलादब पता है यह लें दो बन्मा I ले लेंशने फिराए म नीश को को लेंशने मिलादवरा शुर्वर लेंशने हैं कर दो Limited हुआ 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 que अभिए लद टुट हुआ Ao past लदे रान तो तो साइको किलर को आपिलिए और पुलिस के हवाले कर दिया तो एक्रिमंट के मुताबिक फिसके पूरी डिटेयलज है चल चल कर पकड़ते रहे आप हाथ छोड़िये मेरा क्या पागलों जैसी बात कर रहे हो अभी टाइम की आवा है साड़े तीन बजे हैं अब तक तो खून करके अपने आराम से सो रहा होगा आप भी जाकर सो गया होगा उसके बारे में तूसका करेक्ट टाइम बता रहा है मुझे तो तेरे उपर हो रह है सच मता दे कहीं तू वह साइको किलर तो नहीं है देखो जो भी मन में आये वह बोलो मत जाकर सोजाओ नहीं तो आपको आकर मार दिगा एई मैं कल सुबह तक उस साइको किलर को पकड़ के दम लूँगा या तो वो रहेगा या फिर मैं पास में जो विश्णु अयर जी रहते थे उनको किसी ने मार दिया है हम सबको ऐसा लगता है कि ये काम साइको किलर का ही होगा पुलिस को इंफर्म कर दिया है अब हम घर-घर में जाकर सबको होश्यार कर रहे हैं समल कर रहे हैं हो सके तो सेक्यूर्टी गाट को भी बता दे देए सब्सक्राइब आई यह सर इस आदमी के राइट साइड में गले पेवार किया गया है सर मुझे लगता है यह भी उसी का काम है अरे यार यह मुझे भी पता है बहुत परेशान कर दिया है सर उसने छे महिने में 14 खून किये हैं सर इस बीच रात में कोई भी घूमता हुआ मिले तो उसे अरेस्ट कर लो ओके सर लेकिन ये बात प्रेश्ट तक नहीं जानी चाहिए नहीं सर है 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 चेन चुड़वाई तुमने है अंदर चल के बात करते हैं न यहीं बताओ पैर पड़ता हूं तुम्हारे दो दीन का टाइम दे दो मैं किसी भी तरह चूड़ा के लाऊंगा ठीक है सिर्फ दो ही दिन का वक्ते रहीं करू कमर मांगा क्या भाई आपको पढ़ना नहीं आता है थीक से पढ़िया ना यह करू क्या है रहे करू नहीं भाई गूरू और यह कमर क्या है कुमार अयाय मेरा बच्चा मांगा लेकिन यह मांगा क्या है मांगा नह्या भाई वहाँ पर लिकाए मंगा तो गया था क्या रहे नहीं वहां मैं ता है आपका फोन बज रहा है तु डराता क्यों रहे है फोन ही तो बज रहा है ना कान खोल कर सुन ले अब से तेरा पुरा वक्त शुरू तेरा गेम बजाने के लिए चंगल पट्टों से आद्मियों को यहां बुलाया है चंगल पट्टों क्या तू चाइना से आद्मिय बंगा ले मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता तो यहां जो जब तीच रास्ते पर दढ़ादोडा के नहीं मारा ना तो मेरा नाम वेलू नहीं जब तू मली के मामले में सिल्ली की तरह बरताओ किया ना तबी सोच लिया तुरे को खत्म कर दूंगा चल देखेंगे कौन किसको मारता है कुवीडी करके मेरे को असाता है पौर रख पौर रख एए तू किदर गया रहे देखता नहीं है इसली बार कब देखा था उसको है दो कि दो कि शुपर हो गया बाई दखो चिंता करने की बात नहीं है नहीं से सर अरे तुम्हारा काम हो जागा मैंने बोला गूड मॉर्ण सर अव अव डी सी सत्या इस शहर में जब से तुमने ड्यूटी जाइन की है ना यहां कितने खून हो गये तुम्हें पता है क्या सर दरसल बात यह यह प्रेशर मुझसे सा नहीं जा रहा है उपर से मुझे टॉर्ट सर कर रहे हैं यह बता दो उसे कब तक पकड़ोगे वे अ माइजी कह रहा था कि तुम बहुत इंटेलिजन्ट हो किसी भी तरह के क्रिमिनल को बहुत आसाली से पकड़ लेते हूं यह ऐसा कह रहा था इसले तो तुम्हें मुंबई से यह बुलाया लेकिन तुम काम्याब नहीं हुए मुझे ऐसा लगता है कि तुम किसी चुए को भी की ही जान ले रहा है अरे इसलिए तो कह रहा हूं मैं कि उसे मेरे घर तक पहुंचने से पहले ही पकड़ लो आपके लिए पुलिस का बंदबस्त कर दिया है तो तुम यह कहना चाहते हो कि मुझे भी खत्रा है जाकर मूध हो कर आओ दस दिन के अंदर उसे पकड़ के हाजिर करो मैं तुम्हारे पेर पकड़ता हूं भाई युट्स हाँ प्रिया बोलो बेटी ऑफिस में उसका बड़ताव मैं सह नहीं पा रही हूं आपने कहा था कि आप सम्हाल लेंगे लेकिन लगता है आप तो पूलिए नहीं नहीं बेटी हम लोगों को देख कर डर यह ठीक नहीं है ठीक है अच्छा नाम क्या बताया था उसका जेम्स अंकल ठीक है ठीक है मैं एक चूहे को नहीं पकड़ सकता मेरे बारे में ऐसी बातें कही जा रही है इससे अच्छा तो मैं मुंबई में था यहां मैं तुम्हारे लिए आया था बस एक बार वो साइको किलर मेरे हाथ लग जाए तब उसे पता चलेगा कि मैं उससे भी बड़ा साइको हूँ मिनिस्टर के पास जाकर मैंने बोला था सर वी आल्मोस्ट गॉट हिम तो इसका मतलब क्या है हर को ये बात अच्छी तरह जानता है इस पोलिस डिपार्टमेंट में मेरे अलावा उस खोनी को और कोई नहीं पकड़ सकता फिर भी मेरे बारे में कहते हैं मैं एक चुहे को पकड़ने लाइक भी नहीं हूँ कुछ देर चुप रहोगे तुम मेरी परेशानी भी समझने की कोशिश करो घर में ममी पापा रोज फोन करकर के मुझे टॉचर कर रहे हैं कब शादी करेगी कब शादी करेगी क्या जवाब दू मैं उनको बताओ जब देखो तब सिफ अपने काम के बारे में सोचते रहते हो अगर ऐसा ही रहा तो हमारी शादी कब होगी बताओ वहां कहां जा रहे हो बैड रूम में छुप जाओ यह लोग यह लोग यह शूज शीपा क्या हो गया क्या हुआ कुछ बताए कि भी प्लीज बता जेम्स ने कुछ किया मा की तब्या ठीक नहीं है तो फिर क्या हुआ बता ना प्लीज मुझसे बहुत बेड़ी भूल हो गई है माली नी यह क्या बोल रही है उस दिन जो सेज्समेन आया था वही है क्या पागल है क्या तू जेम्स के नफरत की वज़े से मैंने यह किया और वह दूसरा आपी कौन था पता नहीं उस यद बाड़ी का क्या किया वो लेकर चला गया वह से लेकर चला गया हम पास्ट इस पास्ट जो हो कि उसे याद करके परेशान मत हो तो यह बात किसी को बताएगी नहीं न मैं तवी फ्रेंड हूँ यार मालिनी तू डर मत मैं हूँ ना मैं संभार लोंगी ठीक है सत्या हां कौन था कौन आया था फ्रेंड थी क्या हुआ मुझे शॉपिंग के लिए बुला रही थी मैंने मना कर दिया उसे मात मर्फ्यू बाई तरिया ऊपिणा रहे जा अब्सक्री सारी फोटो लड़कि योगी क्या वाथ है हां के लिए हां प्रोट लगता है भाई आप गजाब भाई को भुला करके इसके साथ दोस्ती कर दो ना अगर इसके साथ कर लेता तो जेल में सढ रहा होता और तुम लोग बाहर आयाशी करते हैं मेरा मतलब वो नीटा भाई ठीक है यह सब पैक करके मेरे गोदाम में लेकर यह तो अपने एरिये की लगती है मेरे नीचे धाई सा लोग काम करते हैं अब ए ए रुपना ए ए सुनतो ए उस दिन सेक्योरिटी का काम रून रहते हैं यह काम है तुमारे लिए मुझे काम नीचाहिए जाओ तुम यह ले यह कोई काम नीचाहिए मैं इतना पर्फेट काम करती हुँ ना कि बॉस मुझे देखते ही खवर आ जाते हैं अब गुड गुड मार्निंग मैडम बगल की दुकान में जाकर आने में इतना टाइम लगता है तुम्हें जो पगार दिया जाता है वो काम करने के लिए फोन पर बात करने के लिए नहीं तुम्हारी जरूरत नहीं है जाओ मैडम ऐसे घुमने पिरने नहीं गई थी मैं काम के लिए गई थी मैं बाहर आभी आपको मैं बताती हूं मैं क्या काम करके आई एक मिनिट भाई सहाम आओ आओ सेक्योरेटी के लिए आप कुछ आए था ना कोई देखिए मैं लेकर आई ह क्रूम्हारी ग्रीत कि अरदहा श्रहारी के आपको कुछ यह भीकुए हूं इसार आपको आफारेड ने खोतक करे देखिए श्राइड मैं आफार इसार इमयरोंगर दुआर दूलंगर्ण चेहरा हां है यह श्यारा विख श्यांद वेयरोंगर्स यह युज़िए हैंगर्स एकिटसन कैसी टीशिट पहन रखी है ऐसी घटिया टीशिट तुमारी माई खरीद कर दे सकती है घर में एक इंपोर्टेंट गेस्ट आ रहा है और तुम ये ड्रेस पहन कर रहोगे तुम्हें टीशिट गिफ्ट किया था वाइट टीशिट पर रेट कलर डिजाइन जाओ से प हुआ है हुआ है फोर्क नहीं है क्या लाती हो साहब जो ले कर आओ देखो कौन आने वाला है हुआ है अलो इस बीग अ लॉंक टाइन एगला आन्या राजो वह की आपका हाथ इतना काम क्यों रहा है तरहा है जेम्स बता रहा था मैं भी मुंबबाइ में था दो साल शेहरों का शहर आमची मुंबाई वैसे आप मुंबई में कहां रहती थी क्या हुआ इस घर में सब के हाथ कांपते हैं क्या हूँ यू मस्ट बीकिट्सन गुट इवनिंग अगुट इवनिंग हाव यू आम फाइड नाइस टी-शिर्ट नाइस कॉमिनेशन थैंक्यू अंकल मम्मी ने गिफ्ट दिया है सुपर सेलेक्शन से पता चलता है आप मुंबई रह चुकी है मैंने आपको टी-बी में देखा है अंकल ओ रेली चलो कम से कम इस घर में एक का तो हाथ नहीं कांप रहा है शेल वे स्टार्ट या शिर और सत्या साइको किलर केस कहां तक पहुचा पकड़ा गया नहीं अभी कहा यार डे नाइट उसी केस में तो लगा हूँ मिनिस्टर लेवल से प्रिशर है मुझ पर वो बुजरू लोगों को ढूंड कर मारता है ऐसा सुनाए मैंने दरसल वो गुड़नाइट किट्सन गुड़नाइट अंकल क्यूट बॉइ यार मेरी समझ में एक बात नहीं आती है ब के बाद एक दो साल बीतने पर ही कॉंट्रेक्ट खत्म है ऐसा कहकर जूट बोलते हैं और यहां पेरेंट्स को अनाग छोड़ देते हैं अरे भाई जाना है तो जाओ ना लेकिन अपने घर पर एक सिक्यूर्टी को तो छोड़ कर जाओ अगर ऐसे ही सब कुछ चलता रहा तो खूनी तो पैदा होते ही रहेंगे ना जैसा तुम कह रहे हो उसके अनुसार जिनके बच्चे फॉरें में उनी के घर खून हो रहे हैं अब तक 13 खून हो चुके हैं इतना यह नहीं एक आदमी मिसिंग भी है इंक्वाइरी करने पर पता चला है कि 13 लोगों में से 12 लोगों क सती दिइघ değer फॉरें करते हैं तो जो खून कर रहे हैं वो जान पहचान वाले अरे बस करो यार यह मता शादी कब करने वादा है मेरी शादी हो इससे पहले ये प्रेस वाले मेरी शादी किरवा देंगे यह देखो हेई एक पुलिस रक्षक के लिए भी एक रक्षक जरूरी है इस राइटर में रिपोर्टर के साथ तुम्हें जोड दिया है देखो अगर तुम इसे जवाब देना चाहते हो तो जल्दी इसे शादी कर लो केस सौल होते ही सबसे पहले शादी ही करूँगा बताया नहीं लड़की कौन है इसी जनलिस्स शादी करने वाला है क्या मैं जो काम कर रहा हूँ उसके लिए जनलिस्ट ही अच्छी रहेगी हेलो हेलो वह एक जनलिस्ट है मैं क्या कर सकती हूँ तुम नहीं जानते आइवल रून यूर लाइफ मैं जो काम कर रहा हूँ उसके लिए जनलिस्ट ही अच्छी रहेगी हेलो हेई वेर और यू तुमसे बहुत जल्दी मिलना चाहता हूँ पुलिस से शादी करने वाली हो तुम्हें ये बात कैसे पता सत्या जेम्स के फ्रेंड है वो कल घर पर आये थे जेम्स और सत्या ये कैसे हो सकता है वो तो पता नहीं लेकिन तुम भी मेरी तरह जेलने वाली हो ये क्या बोल रही हो जेम्स का दोस्त कैसा होगा नहीं चीची सत्या तो बहुत अच्छा इंसान है अच्छा है तो अच्छी बात है लेकिन मुझे ये शादी बिलकुल मन्सूर नहीं है अपने जिन्दगी को किसी और के हवाले क्यों करना एसा है तुम कहा करती थे न अब क्या हो गया तुम्हें कि अ वाट वाज किन सिप्सक्व कि हर शेटी रॉइत यह बद सत्या को पता है अगर पता चला तो क्या करोगी सत्या को यह पता चलेगा ही नहीं और वैसे भी किशोर और मेरे रिलेशन का कोई एविदेंस ही नहीं है क्यों तुम्हारे बारे में सत्या को बोल दूंगी इसलिए तुम्हें डर लग रहा है कुम ओन यूर मैं बेस्ट फ्रेंड आई रहा है यू इल किल यूरसल्फ बट निव बिट्रे मी सही कहा तुम्हे तुम बे फिक्रड हो क्योंकि तुम्हे जो राज मुझे बताय था वो हमारे अलावा किसी को पता भी नहीं चलेगा रिलाक्स हहह don't worry I will take care don't worry okay doctor okay by the way मैंने जो दवायां दी है time to time लेना that is most important ओके बाई, हे, कौन हो तुम, तुम्हारा अपइटमेंट है क्या, सिधे अंदर आगे, वो जो जा रहा है, वो जैम्स, थॉमस है ना, उनको क्या हुआ है, हलो, वो मेरा पेशन्ट है, मैं तुम्हें उसके बारे में क्यों बताऊं, नहीं सर, पच्चीस सालों से मेरा दोस्त ह इदर कुछतिनों से बात नहीं कर रहा है, वो पता नहीं क्या हो गया है, यसलिए जानना चाहता था, जब देखो टेंशन में रहता है, इसलिए आप बैठ ये, उसे क्या परिशानी है, अगर पता चल जाए, तो मैं उसकी कुछ हेल्प कर सकता हूं, वैसे तो यह आदमी, बहुत शिधा सदा भोला- dependencies वहां जो मार खाया था उसके बाद फिर वो वो बच्चा कैसे तुम कह रहे हो कि तुम उसके 25 साल पुराने दोस्त हो तुम्हें नहीं पता चाहे कितना भी करीबी फ्रेंड हो उसके पॉस्टनल में एंटरफेर नहीं कर सकते हैं बच्चा पैदा होने के बाद ही ऐसा हुआ है है यार तेल मी फॉस्ट यार नो नो तेल मी यार हालो तुम अपने आपको समझती क्या हो इस महीं ने तुमने कितना खर्च किया तुम्हें कुछ पता है नमस्ते साथ जी मेरा नाम भासकर है एक दूसरा नाम भी है मेरा आस्लिक करने वाला भासकर अपनी बीवी के सामने दिखावा करने के लिए तुम्हें मेरी बेटी ही मिली है क्या खबरदार तुम अपनी बीवी और बच्चे की वज़ा से बच गया है इस्जत से रहना सीख लो नहीं तो अगर मैं चाहू तो तुम्हारी जए इस्जत है ना चला कर भास्म कर दो क्या कहा अपने सच मता है और क्या अब बहुत हो चुका सब्दया आइदर यू लीव मी और यू मैरी मी मालेनी क्यों इस बारे में बार बार जिक्र करती रहती हो मैंने तुमसे कहा ना कि हम आराम से शादी करेंगे आराम से और किता आराम से तीन महीने या छे महीने या एक साल के बाद कोई को देट बता दो मुझे पेपर में लिखे गॉसिप की वज़े से तुम इतना परेशान हो रही हो और खुद को बहुत बड़ा जनलिस्ट कहती हो एक बात सुनलो माली जब तक एक साल नहीं होता मैं शादी के बारे में सोच भी नहीं सकता और इस केस को सॉल्व करने के लिए मुझे साइको किलर को पकड़ना ही होगा अगर तुम्हें शादी की इतनी ही जल्दी है तो तुम खुद उस साइको किलर को पकड़ो फिर हम दोनों उसको पुलिस के आवाले कर देंगे और सजा दिलवा कर शादी कर लेंगे लेकिन तब तक शादी की चर्चा भी मत करना हुआ है कि एकत को किल्वें जने भी मत क scream लेकि je है वहें जने वदुम्हा भी मत कIM हुआ तुमKका मत सेजाशी मत काउं है वहाजी कि प junior कि अब सब्सक्राइब और कोई खास बात नहीं नहीं लिया भाई जब लोंगा तब हफता हजार उपया दे दूंगा आपको अरे मैं इसके लिए थोड़ी पूछ रहा हूं ये भी रहा कैसा आजीब है यहां क्या कर रहे हो छोड़ी करने आइव क्या तूचोर किसे बोल रही है चोर करने नहीं एस में आपको तूँ पुप्रेंगा और भर ड्रखा कर द लेङा शररा समंदा करी रहे ना मैडम शीबा कहा है अभी तक आई नहीं मैडम आप आप आए ना अंदर बैठ जाएए ओके आंटी कैसी है आप हाई अजानक के से पास में काम से आई थी तो मैंने सुच आंटी से मिलती चलूं गुड मॉर्निंग मैडम हम ठीक है यह कौन है सेक्योरिटी तुम्हें बताया था ना उस राद यही आया था है तुम्हें पागल कुत्ते ने काटा है क्या कुछ तो सोचा करो तुमने इसे ही काम पर रख लिया मुझे इस पर पूरा भुरोसा है समझा कर कोई फाइदा भी तो नहीं है है माली नहीं भाड में जाओ तुम क्यों मैडम आज फोन पर बात नहीं कर रही हो पर आजाओ हां हां मैडम हम श्याम कातियो मैडम जल्दी आना हां विक्त्री जी मैडम ये लो तुम्हारा पगार थैंक्स मैडम एक और बात ये लो इतने पेसे किस के लिए तुम्हारे लिए है मैडम सच के बार में मैं किसी को नहीं बोलूगा मैडम मुझ पर भरोसा रखिए तुम पर भरोसा है इसलिए तुम्हें यहां रख लिया मुझे पता है तुम्हारे पर बहुत करजा है रख लो ए चोक्रे विक्ठरी के पास जा खत्म कर दे ठीक है भाई आओ मेरी प्यारी छोटी बच्ची मैं तुमें तिकाता हूं आगे देखता हूं यहीं कहीं होनी चाहिए इंडिकेशन प्रॉपर्टी खाली पड़ी है यह उनीस तंबर किदर है किदर है यहीं तो बताया था शायद यह है यह है नहीं यह नहीं है कितर है फिर यहीं तो आई मिल गई मिल गई गई उनीस तंबर खाड तो बहुत बड़ा है पार्टी बहुत बड़ी लगती है मैंडम चाबी हम यही इधर क्या कर रहा है हां तुम्हें बात बतानी थी आज रात नित्या यहाँ नहीं रुकेगी तुम्हें रुकना हों मैं संभाल लोंगा मैं तो इदर क्लिए भाई मैं यहीं काम करता हूं अभी जो गई वो यही है नहीं हाँ हाँ है पटने वाली है क्या है भाई भाई एहीं है भाई तूर को बाई जदी जोगए है नहीं है अभाई अभाई तो और अभाई अभाई कि अब बाएब ए सब्सक्राइब कर दो और फिर नार इव जान सब्सक्राइब inek ह से नह वह जो कि नह नह כई उrit कि एए किया रहे उनको मुझे पैसे देने थे जो हुआ तुने देखा क्या नहीं भाई नहीं पैसे की ज़रूरत नहीं है निकल ले यहां से ठीक है भाई एए तेरा फैमिली है ना आपन वाच करेगा है किसी ने बेरहमी से खुन कर दिया किसी ने देखा गया फूश्टाज पर पता चला किसी ने नहीं देखा है जरा चैनल नाइन को प्राओं आपको बुला रहे हैं माली का है माली दूसरा प्रोग्राम कर रही है सर पश्रूपती तुम सब्सक्राइब इस खुन के पीछे वज़ा क्या है बता सकते हैं मा में जाके आता है चलो बाई और कितना टाइम लगेंगा अधा खंटा लगेंगा साप्या यार कबसे आदा गंटा आधा गंटा बोल्ड है सच बताना तुझे पंचर बनाने आता है कि नहीं है सार मैंने बीम एंजिनरिंग किया है करके क्या फायदा अभी तक एक नट भी नहीं खोल पाया है पाई है का तुम्हारी जैसे पंचर पनाने वाले होते हैं तुम्हारी भी खरीदता अच्छा होता है इसकी तरह एक साइकल खरीद लेता कम से कम टाइम पर पहुंच तो जात अरे यह फोन क्यों नहीं उठा रहा है उससे पता तो नहीं चल गया कि मैं यहां की नौक्रानी हूं अरे बाप्रे कौन है मैं हूं माजी विक्ट्री विक्ट्री जी आमाजी ठीक है आप सोचाएए मैं बाहरी बैठाओं ठीक है बैटा करती है झाल, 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 झाल कि एक बात सुन लो माली जब तक एक सौन नहीं होता मैं शादी के बारे में सोच भी नहीं सकता मैं दूसर रिपोर्टर से नजर नहीं मिला पाती जहां भी जाते हो सब मेरी बेज़ती करते हैं पेपर में लिखे गॉसिप की वज़े से तुम इतना परेशान हो रही हो मैं जह में शादी की इतनी ही जल्दी है तो तुम खुद उस साइको किलर को पकड़ो फिर हम दोनों उसको पुलिस के आवाले कर देंगे और सजा दिलवा कर शादी कर लेंगे उस जैट बाड़ी का क्या किया वो लेकर चला गया वहां से लेकर चला गया और वो दूसरा कॉन है पॉलिस्टेशन हाँ जी बोलिये आप जिस साइको किलर को ढून रहे हैं उसके बारे में मैं को जान देंगे क्या कर रहो जल्दी चलो ना क्या क्या वहाँ क्या क्या हाँ चलो क्या को पॉलिस्टेशन पॉलिस्टेशन गॉलिस्ट विक्तरी, विक्तरी, कौन है मिटा, कौन है, कौन है, कौन है, मिटा, मैं हुआ भुप्तरी, आप घपराइये मने, विक्तरी, अरे, कि यहां कोई बुजूर्ग औरत रहती है सर क्या पास वाले घर में हाँ सालों से वह यहीं कहती है बुजवर्ग औरत है अकेले हैं क्या जी सर कम से कम एक सिक्रेटी तो होना चाहिए कि एक सिक्रेटी कि यहां कियो कर दो कि यहां बंद्ध का क्या हुआ मालनी कुछ नहीं तुम टेंशन में हो क्या वो एक अन्नोन कॉल आए था वहां जाकर देखा तो कुछ भी नहीं मिला बोलो सत्या एक मिनिट सत्या एक मिनिट बोलो परशुपती कहां कभी मालेनी वे गॉड़ दख्या शादी के लिए तैयार हो जाओ बाद में कॉल करता हूं अर्ष पुलिस टेशन यूटर लेकर जल्दी चलाओ थांक गॉड़ स्वानी शीवा क्या हो गया है इतनी रात को पाई कर दो कर दो कर दो उस साइको किलर को पुलिस ने कल रात अरेस्ट कर लिया और इस केस को सॉल्व कर दिया है पिछले तेरा खोन के घटना स्थल पर जो फिंगर प्रिंस मिले हैं और जो एविडेंस मिले हैं उन दोनों को पुलिस इस तो लोगों को अंदर डालती है ये पैसे के बारे में क्यों पूछ रहा है कर दूंगा इसने पैसे के लिए मेरे साथ जाने के लिए भी मना कर दिया इसने बहुत अच्छा लड़का है बहुत तकलिफ उठाएगा कि आप से बात करनी थी saikho killer पकड़ा गया ना इसलिए मुझे नहीं पता मेरी आंके बंद थी टो साइको killer को पकड़ कर पुलिस के हवाले मैंने किया अच्छा तुमने साइको killer को पकड़ के पुलिस के हवाले कर दिया और मैंने यकिन कर लिया हक्ला के क्यों बोल रहा है बार बर ब्रेक लगाने कृए पाड़ी ठीक सø चला नी पाते जबान चलाते है जिस पोलिस टीम ने साइको किलर को पकड़ा है उस टीम के Mr. पशुपति हमारे साथ है चलिए उन से पूछते हैं इसW पिछले दो महीनों से हम लोग टीसी सत्या केंटर में साइको क्लियर को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं इस केस में हमें सीटी के पांच लोगों पे शक्त था उन पांचों को फॉलो करने के बाद हमने इसे पकड़ लिया इसमें निगरानी करने के दोरान इसका कमाल का काम किया है अब मुझे दिल से सुकून मिला है अच्छा यह बताओ तुमने उस साइको किलर को पकड़ा कैसे उसके लिए सीक्रेट ऑपरेशन करना पड़ा जब मैं उस दिन तुम्हें डांट रा था तो बताना चाहिए था ना कि सीक्रेट ऑपरेशन है क्रिमिनल को पकड़ना मुश्किल नहीं होता सर लेकिन अगर बात बाहर आती तो लीग हो जाती है जो भी हो मुंबई से जिस काम के लिए भुलाया था तुमने काम पूरा कर दिया अब तो मुझे भी तुम्हारे लिए कुछ करना चाहिए मुझे कुछ भी नहीं चाहिए सर मैंने तो अ हो किस है ऐसे क्या देख रहा है तेरे पास और तीन मैंने है ना संभाल ले साइबो किलर से टीसी सत्या के पूश्टाच करने पर उसने बताया कि आज वहीनी पहले उसने जिसका खूल किया था वो 22 साल का एक नौ जवान था और वो कच्टे के धेर में पढ़ा गया था आगे की जानकारी के लिए टीसी से पूश्टाच करने के लिए पले करने कट्य के धेर के पास हम जा रहे है पिक टीम को 시क्पक अपने साथ ले यजा रहे हैं सच्चाई और सबस्ता наконец है आगे की जानकारी के लिए हमारे साथ न्यू चैनल से जोड़े रही है कैम्रा में संदर के साथ माली नी रेडि चले तेरे दो लाक रुपे वह तो गये मेरी क्या बात वह तो किसी को नहीं मिला कोई क्या कर लेगा एए राउडी हम लोग है शहर में नेया राउडी कहां से आया अप उनके शहर में क्या हो रहा है जानने के लिए बस न्यूज देखो कर दो नेया दिए तावदा सुरबर के मताविक कर राज साइको किलर को पंगर्ने वाले अधिकारी डी सी संत्या थे और आज वो उस साइको किलर को पल्ली करने कच्रे के धेर के पास लेकर आये है साइको किलर ने जिस कच्रे में लाश को फेखा था उस कच्रे के पास दी सी सत्या को एक क्लू मिला है और उसी कच्रे के धेर में एक और लाश मिली है पर जब मैं धर आया तो मैंने देखा कि यहां पर यह बहुत बात आ रहे थी तो यह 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 तो दीपक भाई है यह इसे किसे वारा सच में मुझे पता नहीं था कि ऐसा कुछ होगा मैडम इधरा अंतर मा है ना मैडम जब भी मैं तकलिफ में था तब आपने पैसे दे कर मेरी मदद की आज मेरा जो कुछ भी अच्छा है वो सब आप ही की वज़े से मेडम आप चिंता मुद कीजिए मेडम मैं जेल चला जाओंगा मेरी मा और मेरी बीबी मित्रा को आप संभल लीजी खुश ही महसूस करता है इसलिए यह ऐसा करता है हाली में जो बॉड़ी मिली है उसमें से एक तुकमा में जो डबल मर्डर हुआ था उसमें से एक बाईस साल के लड़के की लाश है यह लड़का उस खुण को रोकने की कोशिश कर रहा था जिस वज़े से इसने उसको बेरहमी से मार डाला और यह जो दूसरी लाश है वो उसकी है जिसकी गाड़ी में यह लिफ्ट मांग कर जा रहा था जब यह उस लाश को कच्रे के ढेर पर भेंकने गया तो उसके खुण का धबबा उसके शट पर लग गया और जब गाड़ी वाले ने खुण के धबबे के बारे में पूछा तो इसने भी उसे पत्थर से मार दिया सिर्फ इतना ही नहीं तिरुवानी में जो मडर हुआ यानि बिल्डर समुद्रन का भी खून इसी ने ही किया है यानि अब तक जो 17 खून हुए है वो इसे ने किया है ये बात ये अब कबूल कर चुका है थैंक यू अब उरके बड़े भाई को और तीबक को इसी साइको किलर ने मारा है जली सम तक पहुंचे उसके पहले चलो जलो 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 समुद्रन का जिसने खून किया वो यह नहीं है और जो दूसरी बॉड़ी मेरी उसका खून भी इसी ने किया होगा सथ आइसा है क्या तो मैं प्रेस में यह कहकर आ जाता हूं कि जो मैंने कहा वो सही नहीं है तुम फाइल लेकर सफाई देते रहे ना अरे भाई वो जेल के अंदर पीएचडी थोड़ी करने वाला है जब उसने इतने खून किया है तो यह भी उसी के सर रहने दो ना तैडी मुझे चोकलेट चाहिए है जब देखो केक और चोकलेट है वो सब यहाँ पर नहीं मिलेगा यहां से थोड़ी दूर जाएंगे तो कॉफी शोप है वहाँ पर मिलेगा यह सब तुम्हें कैसे पता है कैसे पता चलो दिलाता हूं MA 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 क्योंते है बातले हैं... और प्रीज़ेंदी इसलिए, एख भीड़ रिखेंगे उपले एंदिए, आपको। तर रिखेंगे मैं धुषे विखेंगे जा थो, इसलिए बढ़ दो.. एजम आजाओ, यहेछें आज़ी थाविंअ। हिं़ू। अंकल को कॉंझरेट सुमीट विए पढ शाथ वांग। पर में? एव एव अवकट वो यूव अखेल शेवा पास ही रहने दो, ये मेरा मोस्ट वैल्यूएबल पर्सनल कलेक्शन है, हेई, शीबा, ये सब क्या है, मैंने कहा था ना, वो बात मैं सत्या को कभी नहीं बताऊंगी, तो मेरे साथ विश्वास खात मत करना, और मैं तुम्हारे साथ नहीं करूंगी, मुझ पर यकीन करो, एक ओरत के अंदर जो रहस्य है, वो बाहर ना आए, उसे एक ओरत ही रोख सकती है,